Hello everyone, welcome back to my channel once again. तो यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं leetcode हार्ड लेवल प्रॉब्लम से एक और बेहतरीन सा प्रॉब्लम जिसका नाम है total appeal of a string. And ये क्वेश्चन बेसिकली मेरे एक सब्सक्राइबर ने डिस्कॉर्ड सर्वर पे पूछा था। तो अगर आपको भी इसी तरीके से क्वेश्चन का वीडियो आपको चाहिए तो आप डिस्कॉर्ड सर्वर का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहाँ से आप ज्वाइन करके बता सकते हो मुझे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन जो बेसिकली मुझे नहीं लगता, आई थिंक ये हार्ड में अगर नहीं भी होता तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती, मतलब बेसिकली उतना आ, नहीं होगा हार्ड ये जितना हमें लग रही है। यहाँ पे बेसिकली एक मैथमेटिकल इक्वेशन हम लोग सॉल्व करेंगे रिगार्डिंग जो भी आपके टोटल नंबर ऑफ स्ट्रिंग है, total number of sub string जो निकालना है उसको लेकर। उसके बाद ज़्यादा कुछ नहीं है, बहुत सिंपल हो जाएगा आपको क्वेश्चन। तो पहले क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि <clears throat> एक स्ट्रिंग में जितने भी डिस्टिंक्ट कैरेक्टर है ना, उसके जो नंबर होंगे, जिसको काउंट होगा, <clears throat> वो बेसिकली आपका अपील कहलाता है, ठीक है। तो अपील इसने डिफाइन कर दिया कि नंबर ऑफ डिस्टिंक्ट कैरेक्टर जो है आपका स्ट्रिंग में वो अपील है। तो इसने एक एग्जांपल भी दे दिया, ठीक है, बढ़िया। तो अगर समझो कि इस क्वेश्चन में अगर हम इस दोनों लाइन को भी हटा दें तो ये ये अगर दोनों लाइन होता तो ये बिल्कुल ही ईजी प्रॉब्लम था, ये इसमें कुछ भी हार्ड एंड फास्ट नहीं था, क्योंकि हमारे पास नंबर ऑफ डिस्टिंक्ट कैरेक्टर को निकालने के लिए, ठीक है, नंबर ऑफ डिस्टिंक्ट कैरेक्टर को निकालने के लिए डिफरेंट डिफरेंट अप्रोच है, हम आराम से कर सकते हैं। मैप का यूज भी हम कर सकते हैं जिसमें हम एन लॉग एन, हम इस पर डिस्कस नहीं करेंगे बट मैं शॉर्ट में आपको बता दूं, एन लॉग एन कॉम्प्लेक्सिटी के साथ जा सकते हैं। चाहो तो आप वेक्टर यूज कर लो, क्यों? क्योंकि अगर आप इसके कंस्ट्रेंट को ध्यान से देखोगे तो इसमें सिर्फ लोअर केस इंग्लिश लेटर है। तो अगर हम 26 की बात करें तो वेक्टर में भी हम बात कर लेंगे तो बिग ऑफ एन में काम हो जाएगा, ठीक है। तो हमारे पास different different approach different complexity के साथ अवेलेबल है। बट इसने यहाँ पे रुका नहीं ना, ये बोल रहा है कि एक स्ट्रिंग जो मैंने दिया उसके टोटल सारे सब स्ट्रिंग को उठाओ आप, ठीक है, सारे सब स्ट्रिंग को उठाओ और उन सब के अपील का मुझे काउंट बताओ, टोटल सम, मुझे सम बताओ आप। एक एक स्ट्रिंग से बात नहीं बन रही है, उसके सारे सब स्ट्रिंग, तो सारे सब स्ट्रिंग एक अलग अलग स्ट्रिंग बनेगा, ठीक है, अलग वो अलग स्ट्रिंग होगा। जैसे A double B C A का देखो तो इसके बहुत सारे सब स्ट्रिंग बनेंगे, ठीक है। उन सब सब स्ट्रिंग का जो भी अपील होगा उनका लो और काउंट करो। तो अब सबसे पहले ये समझना है कि सब स्ट्रिंग क्या है। तो कुछ लोग इसमें कंफ्यूज होते हैं, सब स्ट्रिंग सब सीक्वेंस क्या होता है। तो इसलिए मैंने क्या किया, एक एक वीडियो अब बहुत पहले मैंने, बहुत पहले तो नहीं, कुछ दिन पहले मैंने डिस्कस किया, जहाँ पे सीपी क्वेश्चन में होने वाले ऑलमोस्ट लाइक जितने भी टर्म्स कॉमन यूज होते हैं हर बार, जैसे सब स्ट्रिंग है, सब सीक्वेंस है, मैक्स है, ठीक है, इस तरीके के सारे टर्म्स को मैंने डिस्कस किया वहाँ पे। तो उसका लिंक मैं ऊपर आई बटन पे छोड़ दूंगा, देख लेना वहाँ से, वहाँ पे हमने डिस्कस किया। तो यहाँ पे भी थोड़ा सा बता देते हैं, सब स्ट्रिंग क्या है बेसिकली आपका कंटिन्यूअस सीक्वेंस ऑफ कैरेक्टर होगा स्ट्रिंग का। तो यहाँ पे आपको कंटिन्यू रखना है, सब सीक्वेंस में ऐसा नहीं होता, सब सीक्वेंस में आप जंप कर सकते हो कहीं से कहीं पे, बट ऑर्डर सेम होता है। यहाँ पे ऑर्डर तो सेम है ही, बट आपको स्ट्रिंग जो चूज कर रहे हो वो कॉमन कंटिन्यूअस होना चाहिए, ठीक है।
देखो एक एग्जांपल भी इसका दिखा देते हैं, कंफ्यूज नहीं उतना क्योंकि बोल दिया इतना तो राइट। तो बी और बी जो है एज ए सबस्ट्रिंग होगा, सब सबस्ट्रिंग, ठीक है। लेकिन हम ए बी और सी अगर चूज कर लें तो ये आपका सब सीक्वेंस हो जाएगा, राइट। तो ये चीज़ है, थोड़ा सा डिफरेंस समझ में आ गया। तो बेसिकली यही है कि टोटल सबस्ट्रिंग का टोटल अपील क्या होगा, जितने भी सबस्ट्रिंग है उनका अपील, ठीक है। ओके, अगर इसी क्वेश्चन को क्या करता है कि ये किसी और फॉर्म में भी पूछता है, जहाँ पे ये टोटल ये काउंट करके ना पूछता, ये एक वेक्टर में पूछ लेता तो भी आई थिंक वो कर सकते थे। क्योंकि ये लंबा है तो यहाँ पे सारे सब स्ट्रिंग को स्टोर कर पाना हो सकता है वो लिटिल डिफिकल्ट होता, तो इन लोगों ने काउंट पूछ लिया सिंपल इस चीज़ को रखने के लिए। ओके, तो बेसिकली क्या है देखो, काउंट, काउंट क्या हो रहा है, एक कैरेक्टर का प्रेजेंस। जैसा अगर मैं बात करूँ A B B C A, तो यहाँ पे बेसिकली अपील क्या होगा, अपील यहाँ पे आपका देखो तो टू प्लस सॉरी टू मैं बोल रहा हूँ three, one plus one plus one three है। थ्री क्यों है? क्योंकि ए का भी प्रेजेंस है, बी का प्रेजेंस है, फिर सी का भी प्रेजेंस है, मतलब तीन कैरेक्टर है यहाँ पे, राइट। तो कैरेक्टर कितनी बार भी प्रेजेंट हो वो उससे फर्क नहीं पड़ता, अगर एटलीस्ट एक बार भी प्रेजेंट हो रहा तो उसका काउंट बढ़ जाएगा। तो अगर मैं बात करूँ, अगर मैं बात करूँ सेपरेट कैरेक्टर के बारे में, A double B C A, तो ये सी के वजह से, इस सी के वजह से जितने सारे सबस्ट्रिंग बनेंगे उन सब में ये सी प्रेजेंट होगा, राइट। जितने सारे सबस्ट्रिंग बनेंगे जिसमें ये सी प्रेजेंट होगा उन सब में काउंट एक सी का बढ़ेगा, ठीक है। हम अभी पर्टिकुलरली एक कैरेक्टर पे बात कर रहे हैं, एनालाइज इस पे करते हैं और इसको इसी तरीके से एक्सपेंड कर देंगे हर एक कैरेक्टर के लिए। एक बिंदु पे सोच रहे हैं और उसको पूरा खोल देंगे ऐसे, हर एक कैरेक्टर के लिए ओपन हो जाएगा फिर। तो ये सी के वजह से कितने सबस्ट्रिंग अगर बन रहे हैं वो मुझे पता चल जाए, तो इस सी के वजह से आंसर में कितना ये कंट्रीब्यूट करेगा, कंट्रीब्यूट कितना करेगा वो मुझे पता चल जाएगा, ठीक है। तो अब इसका समझो, इस कैरेक्टर के वजह से कितने सबस्ट्रिंग होंगे, उसी का फॉर्मूला, जिस फॉर्मूला की मैं बात कर रहा हूँ, तो इजी वही वो फॉर्मूला है जिसके बाद आपका क्वेश्चन इजी हो जाएगा। तो इस कैरेक्टर को अगर हम देखें A double B C A, C को इस तरीके से घेर दिया, तो इसके राइट में कितने ऑप्शन है, राइट में अगर देखोगे तो एन माइनस आई ऑप्शन बचेंगे अगर ये आई एथ कैरेक्टर है तो। और यहाँ पे आई जीरो बेस्ड इंडेक्सिंग पे है, ये बात भी ध्यान रखना, ठीक है। और उसके लेफ्ट में total I plus one आई प्लस वन कैरेक्टर है। अगर आप इसको इस तरीके से ऐसे समझ रहे हो, इसको लेफ्ट में, सी को इधर अपने लेफ्ट में देखा, ठीक है, तो सी को अगर आपने लेफ्ट में देखा है तो A B B C A, यहाँ पे चार कैरेक्टर हैं। चार कैरेक्टर मतलब लेफ्ट साइड से अगर हम देखें तो हमारे पास चार सब सीक्वेंस, सॉरी सब स्ट्रिंग बनेंगे, A double B C with C character, B B C और बी सी और सी अकेला। राइट साइड में देखें तो कुछ नहीं, एक, एक वो बनेगा क्या, इम्प्टी, जिसको मैं बोलूँगा इम्प्टी, कुछ नहीं है, खाली, ठीक है। तो इसको मैं लिखता नहीं हूँ इम्प्टी, इसको मैं डैश देकर छोड़ देता हूँ, डैश मतलब कुछ नहीं है, और एक ए। अभी इम्प्टी के साथ ये पाँच, चारों का चार बनेगा फिर, तो बेसिकली चार हो जाएगा, और ये इसके साथ फिर एक, एक कॉन्कैटिनेट होगा तो फिर से एक बनेगा तो चार हो जाएगा, तो टोटल आठ सब स्ट्रिंग बन जाएंगे। इसी चीज़ को वेरीफाई करो फार्मूला से। मैंने क्या लिखा, I plus one into N minus I, I यहाँ पे क्या है जीरो वन टू थ्री, तो क्या हो जाएगा three plus one four into, ठीक है इंटू है, और ये हो जाएगा आपका आ, तीन दो पाँच, पाँच माइनस तीन दो, तो चार गुने दो बराबर आठ, टोटल सब आठ सब स्ट्रिंग। अभी इन सब आठों सब स्ट्रिंग में सी का एक एक प्रेजेंस हो रहा है, मतलब आंसर में इस सी के वजह से आठ का कंट्रीब्यूशन है, ठीक है। तो मैंने क्या किया, मैंने क्या बोला कि इस तरीके से अगर हम पता कर लेते हैं तो A double B C A, मैंने ए के लिए निकाल लिया, ठीक है, आंसर मैंने लिया यहाँ पे, और ए का प्लस प्लस कर दिया, बी का निकाला प्लस कर दिया, इस बी का निकाला फिर प्लस कर दिया, सी का निकाला प्लस कर दिया, ए का निकाला प्लस कर दिया, तो मेरे पास टोटल कुछ आ गए। बट यहाँ पर एक गलती हो गई। मैंने क्या गलती कर दी कि कुछ ऐसे सब सीक्वेंस सब स्ट्रिंग होंगे जहां पर ये दो बी होंगे, और चूंकि मैंने इस बी के लिए भी प्लस किया आंसर में, इस बी के लिए भी प्लस कर दिया, तो कुछ ऐसे सब सब स्ट्रिंग हो गया आपका, सब स्ट्रिंग हो गया जहां पे काउंट हो गया आपका ये दोनों बी का सेपरेट सेपरेट आंसर, लेकिन काउंट के वजह से, मतलब काउंट जो आपको यूनिकनेस देखनी थी वहां पे तो होना एक ही था। अगर आप बात करो ए डबल बी, ठीक है, तो यहाँ पे इस बी का भी एक अकरेंस हो रखा है, इस बी का भी एक अकरेंस हो रखा है, लेकिन होना चाहिए था ओवरऑल आपका एक, लेकिन हो चुका है दो, एक प्लस एक। तो ऐसे जितने सारे सब सीक्वेंस होंगे, सॉरी सब सब स्ट्रिंग होंगे जहाँ पे ये दोनों भी प्रेजेंट हो रहा, उन सब में से मुझे एक बार घटाना होगा, ठीक है। अगर ये एडजेसेंट में आप समझ नहीं रहे हो तो हम ऐसा करते हैं, यहाँ पे कुछ कैरेक्टर के बाद एक बी लगाया आई पे, इस कैरेक्टर के बाद यहाँ पे लगाया जे पे, राइट। तो अभी जे यहाँ पे है, अब देखो यही है। तो बेसिकली अब फिर से आपको ये फाइंड आउट करना कि कितने ऐसे सब स्ट्रिंग हैं जहाँ पे ये कॉमन होगा। हम एक कैरेक्टर की बात कर रहे थे, अब हम यहाँ पे एक पार्ट की बात करेंगे, तो फिर से वही काम करेगा। वहाँ पे एक कैरेक्टर की अगर हम बात करते तो हमारा i plus one into n minus i होता। यहाँ पे आई जो था दोनों एक ही एंड को डिनोट कर रहा था। अब यहाँ पे ये आई और जे बन गया, तो बेसिकली ये i plus one into n minus j बन जाएगा, राइट। ये फॉर्मूला बन के आएगा, सिंपल है। इस पूरे सब स्ट्रिंग को, ठीक है, ये पूरा जो पार्ट था इसको मैंने सोच लिया कि एज एक कैरेक्टर अगर हम देखें जहाँ पे कि ठीक है इसको हम रिप्लेस कर देते हैं कोई एक पार्ट से, इसको पूरा करके एक बॉक्स बना दिया, तो ये पूरा का पूरा पिछले वाले प्रॉब्लम जैसा सिमिलर नहीं हो गया ये वाली प्रॉब्लम। अब ये प्रॉब्लम क्या था, i plus one into n minus i formula, और यहाँ पे आई क्या था, एक एंड, क्योंकि यहाँ पे स्टार्टिंग भी यही थी एंडिंग भी यही था। अब इसी को चेंज कर दो, इसको फैला दो तो ये बन जाएगा। तो फैला दिया मैंने, आई और जे बन गया। तो आई क्योंकि लेफ्ट एंड में था और लेफ्ट को हम लोग इंक्लूड इधर कर रहे हैं, तो ये आपका बेसिकली आई प्लस वन रह जाएगा, जे प्लस वन नहीं होगा, ठीक है। जे प्लस वन कहने का मतलब आप जे यहाँ पे ट्रीट कर रहे हो, लेफ्ट वाले एंड में प्लस वन हो रहा था और राइट वाला जो बेसिकली एन में घट रहा था, तो n minus j i plus one ये इंटू रहेगा। तो इतने सब स्ट्रिंग ऐसे होंगे, इतने सब स्ट्रिंग में ये दोनों आ गया होगा दो बारी, ठीक है, एक और एक दो बार। तो एक बार ये वाला अब घटा देंगे तो माइनस ये वाला पार्ट कर देंगे, तो एक बार बेसिकली कैंसिल आउट हो जाएगा, तो सिर्फ हर सबका अकरेंस एक एक बार काउंट होगा, समझ रहे हो। बेसिकली किसी चीज़ को मैंने दो बार काउंट कर लिया तो मुझे एक बार घटाना होगा ताकि वो ठीक ठाक रह जाए। तो उसी चीज़ को हम लोग ध्यान में देखते हुए अब हम कोड पे आते हैं। तो बेसिकली एन आपका साइज मैंने कैलकुलेट कर लिया और आंसर रख लिया। अब देखो यहाँ पे क्योंकि मुझे हर एक, आ, हर एक कैरेक्टर का, ठीक है, हर एक कैरेक्टर का पोजीशन चाहिए था, तो कहीं ना कहीं मुझे वेक्टर यूज करना था, ठीक है। तो वेक्टर में पोजीशन हम लोग स्टोर करेंगे हर एक कैरेक्टर के लिए। तो मैंने सबसे पहले इनिशियली मैंने सबके लिए पूरा ऐड किया, जो मैंने डिस्कस किया था बिल्कुल वही अप्रोच किया मैंने। सब कैरेक्टर का i plus one into n minus i total number of substring calculate कर लिया, मैप में रख लिया। अब मैं देख रहा हूँ कि हर एक कैरेक्टर का, जिस भी कैरेक्टर की प्रेजेंस होगी एक से ज़्यादा, मतलब कहीं ना कहीं स्ट्रिंग में दो जगह वो प्रेजेंट है, तो दो जगह प्रेजेंट है तो जितने सारे यूनिक होंगे उसके, ठीक है, जो भी आ, मतलब क्या कहना, जैसे दो की हम बात किए थे यहाँ पे, सॉरी यहाँ पे दो की बात की तो दो के वजह से एक जो जो कॉमन हो रहा था उसको डिक्रीज करना था। तो बेसिकली हर एक के पॉइंट पर, अब दो से ज़्यादा भी हो सकता है, ऐसा भी देखो तो एक यहाँ पे बी हो जाए, एक यहाँ पे बी हो गया, एक यहाँ पे बी हो गया, और इस तरीके से। तो हमने इन दोनों का कॉमन घटाया, इन दोनों का कॉमन घटा दिया। तब कहोगे इसके और इसके बीच में कॉमन नहीं होगा, तो ये बेसिकली हम ऐसा हमने किया है, एक और दस के बीच को अगर आप देखो तो एक मैंने तोड़ दिया दो पे और दो से चले जाओ दस पे, तो ये तो भी एक ही चीज़ होगा ना, नंबर लाइन आप समझोगे तब। तो बेसिकली वही चीज़ को मैंने तोड़ दिया, इस दोनों के बीच का जो कॉमन था घटा दिया, फिर इन दोनों का जो बीच का कॉमन था वो घटा दिया, तो अल्टीमेटली सारा कॉमन हट जाएगा आपका। तो वही चीज़ हमने किया है, ठीक है। जहाँ पर साइज एक से ज़्यादा होगा मतलब उसकी प्रेजेंस ज़्यादा है एक से, तो उसका बेसिकली एन माइनस जे, जे के लिए क्या होगा सेकेंड एंड और आई प्लस वन, ठीक। ये कहोगे कि आप आई, आई प्लस वन क्या करें, ये एक्सेस नेक्स्ट एलिमेंट जे को एक्सेस करने के लिए वो था ना कि हम इसमें प्लस वन कर रहे हैं, ये इंडेक्स प्लस वन हो रहा जो कि टेम्प के अंदर है, तो वो नेक्स्ट एलिमेंट को एक्सेस कर रहा, कंफ्यूज नहीं करना यहाँ पे। तो उस चीज़ को मैं घटा रहा हूँ, तो फाइनल क्या होगा आपका, सारा जो होगा वो कॉमन वाला हट के आपका आंसर एज it is आ जाएगा। ओके, तो आई थिंक आपका क्लियर हो गया होगा डाउट। बेसिकली ये जो पॉइंट था कॉमन वाला हटाना और इस पॉइंट को यहाँ पे समझना, ये चीज़ थोड़ा सा डिफिकल्ट था। देखो तो सेम ही फॉर्मूला दोनों जगह यूज हुआ, राइट। तो इस वीडियो को इतना ही पे एंड करते हैं, काफ़ी लंबा हो गया ये तो, ठीक है। आई होप कि आपका डाउट सॉल्व हो गया, बट स्टिल कोई डाउट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता दो। मिलते हैं अगली वीडियो में, टिल now bye bye.